दोस्तो आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आप बोट्स अप पर ऑनलाइन होते हुए भी किसी दूसरे बेप्तिक ओफलाइन कैसे देख सकते हैं यहां पर जो मैं आपको तरीका बताऊंगा विल्कुल यूस्पिल है और आप आसान तरीके से इन दो तरीकों से आप बोट्स अप पर ऑनलाइन होते हुए भी ओफलाइन दिख सकते हैं तो यहां पर यह ट्रिक आपको बताओंगा वो बिलकुल useful है जो मैं भी यूज करता हूँ कभी-कभी आपको भी मैं बताओंगा कि आपको कैसे यूज करना है वीडियो को बिलकुल last तक देखना है बिलकुल भी skip नहीं करना है ठीक है दो तरीके बताओंगा वीडियो पसंद ायए तो यह लायक और चैनल को सब्सक्राब करके आपको simple से जो एक नमबर की trick है वो आपको ने brought in जाना है और यहां ठीड़ोट पर क्लिक करना है और सेटिंग पर क्लिक करना है अब यहां पर आपको क्या करना है जो account पर क्लिक करना है privacy पर क्लिक करना है यहां जो last thing का option है इसे आप nobody कर दीजी ठीक है इस तरीके से अब यहां पर आपको एक काम करना होगा जैसी आप nobody करेंगे जैसी कि आप WhatsApp पर कब आए कब गए किसी को पता नहीं चलेगा इससे ठीक है तो यह तो एक तो यह तरीका है दूसरा क्या है पो 100% आपको अच्छा ही लेगेगा आपको अपने WhatsApp पर जैसे किसी ने कोई message भीजा है तो आप उसे message भीज़ दीजी ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है आपको message वगएरा जो आ गए है उसके उसका simple से पने WhatsApp पर लांग प्रेस करेंगे और एफम्टू पर क्लिक कर देंगे और यहां पर जो option उता data uses पर क्लिक कर गए यह दो option आपको on कर लिन होंगे अब होगा क्या keepable WhatsApp का क्या होगा data बंद हो गया है लेकिन क्या होगा message तो जाएगा message जाएगा लेकिन आप पर टिक नहीं होगा बिलू टिक नहीं होगा वो कैसे होगा आप अपने WhatsApp पर लांग प्रेस करेंगे और इस तरीके से आप यहां पर data use पर क्लिक करके यह दो option आप बंद कर देंगे उसके बाद आपको यहां से बिदक चलना है अब आपके WhatsApp पर बोग चला जाएगा message ठीक है तो इसी तरीके से कर सकते हैं और कोई तरीका नहीं है आपको भी फालतों में जो लोग खताते हैं कि यह ऐसा कर लो ऐसा कर लो और कुछ भी तरीका नहीं है यह दो तरीके हैं बस ठीक है फिलाल लेता हूँ इस वीडियो में बिदा जैहिंद